Hello good morning students. आज बेसिक जो डेफिनेशंस होती हैं, मैंने कल बताया था आपको कि कोई ऐसे फंक्शन होते हैं जो कि under certain limits reduces to Dirac delta function. तो आप ये भी कह सकते हैं कि भी आज आप डिफाइन कर सकते हैं अलग अलग तरीके से, या फिर ऐसे कौन कौन से फंक्शन है और वो क्या क्या कंडीशन है जिनके अंडर जो सर्टेन फंक्शन जो फंक्शंस हैं वो उसमें Dirac Delta Function में रिड्यूस हो जाएंगे, राइट। तो सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा rectangle फंक्शन। सबसे पहले डिस्कस कर रहे हैं rectangle फंक्शन। देखिए, कोई भी ऐसा फंक्शन जिसको मैं इस तरह से डिफाइन करता हूँ, मैं कैसे डिफाइन कर रहा हूँ, R epsilon R of x. Epsilon इसको शो करता है। अभी जब मैं ग्राफ बनाऊंगा, इसका ग्राफिकली शो करूंगा, तब आपको पता लग जाएगा एप्सिलॉन क्या है। उसकी जो वैल्यू है वन ओवर टू एप्सिलॉन, वो कितनी है इस रेंज के लिए, ये जो पर्टिकुलर रेंज है ये क्या है, इतनी है, minus a to epsilon x, यहाँ पे क्या आ जाएगा, greater than and less than a plus epsilon, otherwise कितना होगा, ज़ीरो। यानी इस रेंज से बाहर अगर एक्स है तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, ज़ीरो, राइट। तो देखो ये मैंने इस तरह से डिफाइन किया हुआ है यहाँ पे, ए ये है तो ए से इस side a minus a, a minus epsilon जाएंगे और इस साइड ए प्लस एप्सिलॉन, यानी ये डिस्टेंस कितना होगा एप्सिलॉन, ये भी एप्सिलॉन होगा। ये इसके लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है, ये इसका मिड पॉइंट ले रहे हैं हम यहाँ पे और डिफाइन कर रहे हैं यहाँ से लेके यहाँ तक क्या होगा, तो इसकी जो लेंथ होगी, जो इसकी विड्थ होगी इस फंक्शन की यहाँ पे, तो कितनी हो जाएगी वो टू एप्सिलॉन, और जो हाइट कितनी लिए के चला हूँ मैं one over two epsilon, height कितनी ली है मैंने one over two epsilon, right. मैंने इसी तरह से डिफाइन किया है। तो देखिए ये जो एट ए प्लस एप्सिलॉन और ए माइनस एप्सिलॉन पे क्या है, ये डिसकंटिन्यूअस फंक्शन है, क्योंकि यहाँ से इससे यहाँ तक ज़ीरो, इससे f for x greater than a plus epsilon क्या है ज़ीरो, और for x less than a minus epsilon क्या है ज़ीरो। इस रेंज के बीच में क्या है इसकी वैल्यू वन लेके चल रहा हूँ, वन ओवर एप्सिलॉन। तो अगर इसको लिखना चाहूँ तो मैं कितना होगा one over two epsilon, one over two epsilon, right. तो अब क्या करना है देखिए, अच्छा यहाँ पे अगर एरिया अंडर द कर्व निकालें हम, एरिया अंडर द कर्व अगर मैं फाइंड आउट करता हूँ तो कितना आएगा भाई, rectangle है ना, तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो ये इंटू ये कर देंगे तो two epsilon into one over two epsilon कितना बनेगा one, it which is independent of the epsilon, यानी एप्सिलॉन की कुछ भी वैल्यू रखो आप, एरिया क्या आना हमेशा वन आना है, इसीलिए मैंने इस तरीके से डिफाइन किया है इसको। तो area under the rectangle function कितना आ रहा है, मैं ऐसे भी निकाल सकता हूँ या फिर सिंपली मल्टीप्लाई भी कर सकते हो आप, one over two epsilon into one over two epsilon. तो यहाँ से कितना आ जाएगा भाई इसको मैं, क्योंकि डेफिनेशन अलग अलग है तो मैं इसको minus infinity to a plus minus infinity to a minus होना चाहिए। ये क्या है, ए माइनस, राइट। ये क्या बनेगा यहाँ पे, ए माइनस, और यहाँ पे आएगा ए प्लस। तो इस तरह से मैंने इनको ब्रेक कर लिया है। इस तरह से मैंने अगर इसको ब्रेक कर लेता हूँ मैं, राइट, सो क्या आ जाएगा यहाँ से, ये ज़ीरो है इस रेंज के लिए, ये भी ज़ीरो है तो सिर्फ ये बचेगा। और इस रेंज के बीच में इसकी वैल्यू कितनी है, वन ओवर टू एप्सिलॉन, तो कांस्टेंट है, ये बाहर आ गया, कैंसिल आके वन आ गया, राइट। ये कितना बनेगा यहाँ पे, one, which is irrespective of the epsilon. ये किस पे है, आप एप्सिलॉन को कितना भी ज़्यादा बड़ा कर लो या फिर कितना भी छोटा कर लो, जो एरिया रहेगा वो क्या रहेगा, हमेशा वन रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कोई एप्सिलॉन नहीं आ रहा। इसीलिए मैंने इसकी जो विड्थ, जो हाइट ली है वो क्या ली है, one over two epsilon, right. So अब चेक करते हैं यहाँ पे what happens if epsilon goes to zero. मैंने बताया था कि कुछ फंक्शन ऐसे होते हैं जो अंडर सर्टेन लिमिट्स किसमें रिड्यूस हो जाएंगे, Dirac Delta Function में। तो यहाँ पे वो लिमिट क्या है, epsilon minus one, sorry epsilon tending to zero. तो जब मैंने इस पे लिमिट अप्लाई किया, तो इस पे लिमिट किया तो क्या आ जाएगा भाई, जब एप्सिलॉन ज़ीरो जाएगा तो one over epsilon, one over epsilon क्या बनेगा, ये वन ओवर एप्सिलॉन क्या बन जाएगा, इन्फिनिटी, तो वन इन्फिनिटी। और यहाँ पे जो लिमिट थी, लिमिट क्या है देखिए, सो अगर लिमिट करता हूँ मैं तो लिमिट कितनी आ जाएगी, एप्सिलॉन टेंडिंग टू ज़ीरो पे, ये इन्फिनिटी होगा, इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा। So limit R epsilon x under the limit epsilon goes to zero, तो ये क्या बनेगा, ये इन्फिनिटी। अब देखिए यहाँ पे भी ज़ीरो है, ज़ीरो है, तो ऑलमोस्ट ये क्या है, तो x क्या आ जाएगा, ए पे, ए के अप्रोच करेंगे हम x को, x को कहाँ पे अप्रोच करेंगे, ए पे। क्यों, क्योंकि इस तरह से फंक्शन डिफाइन है मेरा, ये फंक्शन है, तो धीरे धीरे जैसे कर रहे हैं तो x कहाँ पे जा रहा है, ए पे, तो ए, और x not equal to a पे कितना आएगा, ज़ीरो। तो ये कंडीशन तो ये आ गई, कुछ इस तरह का होता है Dirac Delta Function, बट ये कंडीशन कंप्लीट नहीं है। हमें क्या चाहिए, उसके अंडर जो एरिया है वो भी क्या आना चाहिए, वन। और आपको पता है R let epsilon x from minus infinity to infinity d x equal to zero, sorry one. और जब मैं लिमिट भी पुट करता हूँ, limit epsilon goes to zero R epsilon d x is also one. क्यों, क्योंकि it is independent of epsilon, हमने चेक किया था ये, राइट। अब देखिए तो इस लिमिट में जब मैं पुट कर रहा हूँ, लिमिट यहाँ पे भी लेके आ सकता हूँ मैं अंदर, limit epsilon greater than zero R epsilon x d x, ये क्या बन रहा है? One, from minus infinity to infinity. क्या ये कंडीशन मिला के और ये कंडीशन मिला के क्या ये सेटिस्फाई नहीं करती कि भी जो limit epsilon tending to zero है वो क्या होना चाहिए? Dirac delta function. So it implies ये जो इक्वेशन ए है और ये जो बी है, इससे क्या पता लगता है कि भी जो limit epsilon R x equivalent to delta of x minus a, so किसमें रिड्यूस हो जाएगा? Dirac delta function में। तो rectangle फंक्शन किसमें रिड्यूस हो गया? Dirac Delta function में, if epsilon goes to zero, right. ये तभी लिख पा रहे हैं हम जब एरिया यहाँ पे वन आ रहा है। हमें पता है ये जब इसको कंपेयर करते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक Dirac Delta function ऐसा कौन बिहेव करता है ऐसा कि जिसके अंडर एरिया क्या रहे, वन रहे और जो इस तरह से बिहेव कर रहा हो, तो ये क्या हो जाएगा? एक translated Dirac delta function, right. So जब इनको मैं कंपेयर करता हूँ तो क्या आ जाएगा? So as epsilon tending to zero, rectangle function defined above reduces to Dirac delta function, right. तो ये Dirac Delta function हो जाएगा। या फिर ग्राफिकली चेक करें तो ग्राफिकली देख सकते हैं इसको कैसे, अगर बनाना चाहे तो आप कैसे बना सकते हो इसको ग्राफिकली। देखिए ये आ जाएगा, ये देखिए स्टार्टिंग में मैंने ये लिया था, ये क्या है यहाँ पे ए माइनस एप्सिलॉन और ये क्या होगा ए प्लस एप्सिलॉन। जैसे जैसे मैं एप्सिलॉन को रिड्यूस कर रहा हूँ, मान लो सपोज ये एप्सिलॉन यहाँ पे पॉइंट वन था, ये उसके अकॉर्डिंग कुछ वैल्यू हो जाएगी, इसको ध्यान रखना। इस तरह से जा रहे हैं हम, ये वैल्यूज़ मैं लिख नहीं रहा हूँ, आप फाइंड आउट कर सकते हैं वन ओवर टू एप्सिलॉन करके, इस तरह से कुछ इंक्रीज कर रहे हैं हम। तो epsilon equal to point one है तो ये कुछ वैल्यू होगी इसकी विड्थ। तो जैसे ही मैं एप्सिलॉन को क्या करूँगा, पॉइंट ज़ीरो वन करूँगा, तो विड्थ क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी ना, क्योंकि विड्थ क्या थी टू एप्सिलॉन है, विड्थ कम हो जाएगी और हाइट इंक्रीज होगी, क्योंकि एप्सिलॉन जैसे जैसे मैं इंक्रीज करूँगा विड्थ डिक्रीज हो, एप्सिलॉन जैसे जैसे डिक्रीज करूँगा तो विड्थ क्या होगी, विड्थ मेरी डिक्रीज होगी और हाइट इंक्रीज होगी। तो ऐसे ऐसे करके करके जैसे जैसे मैं एप्सिलॉन को अप्रोचेस टू जीरो करूँगा तो मेरे को मेरे को एक स्पाइक मिल जाएगी ऐसे कहाँ पे, एट एक्स इक्वल टू ए। या फिर इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं ए माइनस एप्सिलॉन और a plus epsilon as epsilon goes to zero, तो ये क्या होगा, इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा। So as epsilon tending to zero, height approaches to infinity and the width tends to zero, that is we get a infinite high and infinitesimally Narrow spike at x equal to zero, right. तो एक ये डेफिनेशन होगी कि कोई rectangle फंक्शन है उसको मैं इस तरह से डिफाइन करता हूँ, इस तरह से कोई rectangle डिफाइन कर रहा हूँ तो उस पर अगर मैं if epsilon tending to zero कर रहा हूँ तो वो किसमें रिड्यूस हो जाएगा, वो Dirac Delta function में रिड्यूस हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं integral representation of Dirac delta function. ये वैसे इंपॉर्टेंट है। देखो जो तीन डेफिनेशन मैं आज आपको बताऊंगा, आप इसको फर्स्ट रीडिंग के बाद आपको स्किप भी कर सकते हो, बस ये मैं आपको सिर्फ नॉलेज के लिए बता रहा हूँ कि इस, इस तरह से जो स्पेशल फंक्शन है वो रिड्यूस हो सकते हैं। बाकी ये आपके सिलेबस में नहीं कवर होते हैं, ये सिंपल डेफिनेशन है। हाँ, जो सिंपल डेफिनेशन थी जो कल वाला लेक्चर था वो आपको कंप्लीट करना है। इनको अगर आप चाहो तो स्किप कर सकते हैं, जो आज लेक्चर में मैं तीन कराऊंगा आपको डेफिनेशंस, राइट। तो ये इंटीग्रल रिप्रेजेंटेशन आ जाएगी इसकी, देखिए तो देखो ये है इंटीग्रल, सेकंड पे आ रहा हूँ, second definition of Dirac delta function पे, integral representation of Dirac delta function. तो कैसे है, देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट इंटीग्रल है, आपको पता होगा, ये इस तरह का इंटीग्रल है, इसकी वैल्यू कितनी होती है वन ओवर, हमने लेप्लास ट्रांसफॉर्म में भी इसको क्या किया है, प्रूव किया है, जीरो से लेके इन्फिनिटी तक इसकी वैल्यू क्या होती है पाई बाई टू। तो माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी क्या हो जाएगी, क्योंकि it is an even function. So ये क्या हो जाएगा, इसका डबल हो गया तो पाई हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखना एम क्या है, m is greater than zero है, m is greater than zero है, जीरो पे जीरो वैल्यू आती है और नेगेटिव पे माइनस आती है, तो ध्यान रखना। सो, इसको प्रूव कर सकते हैं हम लेप्लास ट्रांसफॉर्म में, और हमने किया भी है लेप्लास ट्रांसफॉर्म में। तो इसको क्या है, पाई को इधर ले आता हूँ मैं नीचे डिनोमिनेटर में लिया है, तो मेरे पास ये आ गया साइन एम एक्स। ध्यान रखना एम क्या लिया है मैंने यहाँ पे, एम क्या लिया है ग्रेटर देन जीरो, ये ध्यान रखना। So sine m x over pi x equal to one, right. तो मैं क्या कर लेता हूँ, इसको कोई, कोई, कोई अलग फंक्शन मान लेता हूँ एफ ऑफ एक्स, राइट। अब इसको जब मैं ग्राफ प्लॉट करता हूँ तो कुछ इस तरह का ग्राफ मेरे को मिलेगा, ये ग्राफ आएगा यहाँ पे इसका, ये वाला। देखिए सबसे पहली बात तो ज़ीरो पे क्या होगी इसकी वैल्यू, पहले तो एक बार ज़ीरो पे निकाल लेते हैं इसकी वैल्यू, ये लिमिट भी, तो ज़ीरो का मतलब क्या हो, sine m x over pi x as x goes to zero. तो क्या कर सकता हूँ मैं इसको, ये क्या हो जाएगा, एक्स टेंडिंग टू जीरो मैं एम से मल्टीप्लाई करता हूँ और एम से डिवाइड करता हूँ, ताकि हमें पता है कि भी इस टाइप की लिमिट क्या होती है हमेशा one as x goes to zero, क्योंकि m is not equal to zero, तो आंसर क्या आ जाएगा एम पाई। आगे बात समझ में, ये कैसे लिखा है मैंने, because limit x tending to zero sine of x और sine of x is always equal to one, right. तो आप इस तरह से लिख सकते हैं। तो जो इसकी हाइट आएगी यहाँ पे वो कितनी आएगी, एम ओवर पाई, कितनी आएगी, एम ओवर। तो मैंने ये हाइट लिख रखी है, आप सिंपली कोऑर्डिनेट भी लिख सकते हो, मैंने सिंपली क्या लिखे इसकी हाइट। अब नेक्स्ट पे आते हैं, ये ज़ीरोज़ कहाँ कहाँ होंगी, इसकी ज़ीरो कहाँ कहाँ होंगी, जहाँ पे ये ज़ीरो होगा भाई, एक ज़ीरो पे तो बाकी पे तो ये नॉन ज़ीरो ही रहेगा ना, सिर्फ इसको छोड़ के। इसकी हमने अलग से वैल्यू निकाल ली ज़ीरो पे, तो ये वैल्यू आ रही है। नेक्स्ट पे क्या करिए, इसकी जब जहाँ जहाँ ये ज़ीरो होगा, और ये ज़ीरो कहाँ कहाँ होगा, जहाँ पे m x equal to n pi होगा। ध्यान रखना n is not equal to zero, n को यहाँ पे मैं ज़ीरो नहीं लेके चल रहा हूँ क्योंकि ज़ीरो पे यहाँ पे ले लिया है मैंने ये। तो एक्स क्या आ रहा है, एन पाई, तो एन की वैल्यू क्या होगी, plus minus one by two, इन सभी के लिए क्या हुआ ज़ीरो। तो फर्स्ट अगर देखें तो किस पे होगी वो, पाई बाई एम पे, सेकंड टू एम पाई पे, तो इसीलिए इसका क्या हो जाता रहेगा, डिक्रीज भी होता रहेगा as as x goes to zero, क्योंकि ये इन्फिनिटी, ये क्या रहना फाइनाइट वैल्यू है इसकी, बट जैसे जैसे एक्स इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा ये तो फाइनाइट रहेगी इसकी वैल्यू, ये वन माइनस वन और वन के बीच में, ये किसको अप्रोच करेगा, इन्फिनिटी, तो वन बाई इन्फिनिटी, तो as x goes to infinity तो ये फंक्शन क्या बनेगा हमेशा ज़ीरो, तो इसका जो ये एम्पलीट्यूड है डिक्रीज होता रहेगा, इस तरह से डिक्रीज होता रहेगा हर एक उसमें, राइट। तो अब क्या करेंगे यहाँ पे देखिए, ये जो है, ये जो विड्थ होगी, ये वाली विड्थ कितनी होगी इसकी, two pi by m, two pi by m, और ये जो हाइट है इसकी वो कितनी है, एम पाई। अच्छा, एरिया अंडर द कर्व देखें तो कितना आएगा इसके अंडर, एरिया कितना आ रहा है इस कर्व के अंदर, वन आएगा, ऑब्वियस सी बात है, क्योंकि मैंने इसको भी प्लॉट किया ना, यही वन था। ये क्या है एरिया, ये डी एक्स आएगा यहाँ पे, तो ये क्या है एरिया अंडर द कर्व, तो एरिया अंडर द कर्व कितना आएगा, वन आएगा, it which is independent of m, m पे डिपेंड नहीं कर रहा है, एम की कुछ भी वैल्यू हो, the area under this curve is always one, right. तो एक, एक बात यहाँ पे पता लग गई मेरे पास, मेरे को। तो विड्थ कितनी है टू पाई बाई एम, और हाइट कितनी है इसकी एम ओवर पाई। अब इस फंक्शन को चेक करते हैं under the limit as m goes to infinity. अच्छा, इन्फिनिटी से देखने से पहले मेरे को क्या करना है, ये, ये करना है इन, अ, इसकी इंटीग्रल रिप्रेजेंटेशन करनी है। हमें ये चेक करना है कि भी ऐसा कौन सा इंटीग्रल है जो कि किसके इक्वल होगा, डिराक डेल्टा के फंक्शन के इक्वल होगा। सो कंसिडर, मैं ये वाला एक बार कंसिडर, एक बार ये चेक करके देखता हूँ ये किसके इक्वल आ रहा है। ठीक है, मैंने यहाँ पे कोई लिमिट, बस ये एक इंटीग्रल लिया है, कंसिडर this integral. तो ये जब मैं इसको इंटीग्रेट कर रहा हूँ तो क्या आएगा, इस तरह का बनेगा ये मेरे पास। तो पाई एक्स है तो टू आयोटा ये क्या बनेगा, आपको पता है ये, ये क्या बनेगा, sine of m x over pi x, right. अच्छा, तो ये सेम फंक्शन बनना है मेरे पास जो कि एफ एफ एक्स था, यही तो लेके चला हूँ मैं फंक्शन। तो ये फंक्शन एक तरह से एक इस इंटीग्रल के भी इक्वल है। सो मेरे पास क्या आ गया, ये आ गया sine of m x pi x को मैं क्या लिख सकता हूँ इंटीग्रल की फॉर्म में इस तरह से, राइट। मेन फंक्शन तो अभी भी मेरे पास यही है, ठीक है। मैं यही फ-, इसको बोलते हैं Sinc Function, इसको क्या बोलते हैं, Sinc function, right, S I N C, Sinc function. अच्छा, तो हमें क्या पता है इसके, इस फंक्शन के अंदर एरिया कितना रहेगा मेरे पास हमेशा, इरिस्पेक्टिव ऑफ एम, तो it is always one irrespective of m. तो मेरे पास ये बन गया एक चीज़, एक तो ये बन गई। तो अब मैं चेक करता हूँ अगर एम गोज टू इन्फिनिटी तो मेरे पास क्या आएगा। तो यहाँ से क्या आएगा देखिए, अगर एम क्या जा, किसको अप्रोच कर रहा है, इन्फिनिटी को, तो हाइट देखिए, हाइट किसको अप्रोच करेगी, तो देखो ये आ गया है यहाँ पे। अब मैं क्या चेक कर रहा हूँ, as m goes to infinity, जो ये फंक्शन है, ये कौन सा फंक्शन, अ, प्लॉट किया है मैंने, sine m x by x as a function of x, right. और हमें पता है कि भाई इसके अंदर जो इंटीग्रे, अ, जो एरिया आएगा वो क्या होगा हमेशा, it is always one from minus infinity to plus infinity. ये फंक्शन लिया है मैंने, तो एक तो ये चेक कर लिया। अब देखिए, अब जैसे जैसे इसको मैं एम गोज टू इन्फिनिटी, जब एम इनफाइनाइट होगा तो देखिए जितने भी ये पॉइंट्स हैं, ये जितने भी पॉइंट्स हैं, अब और रैपिडली डिके होगा ये, क्योंकि एम is infinity. क्यों? क्योंकि देखिए एम की वैल्यू क्या है, ये इन्फिनिटी है, तो ये भी किसके अप्रो, किसके पास होगा, बिल्कुल जीरो के पास। ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट भी क्या हो-, कहाँ होगा, क्योंकि two pi by m infinity, ये भी यहाँ होगा, ये भी बिल्कुल जीरो के पास पास होंगे क्योंकि एम इन्फिनिटी है, तो बहुत रैपिडली डिके होगा ये। तो जैसे, और हाइट क्या होगी, देखो एम इन्फिनिटी है तो ये जो वाली जो हाइट होगी, ये वाली जो हाइट होगी, ये किसको अप्रोच करेगी, इन्फिनिटी को। ये वाली हाइट किसको अप्रोच करेगी, इन्फिनिटी को, राइट। तो धीरे धीरे जब जैसे जैसे मैं इंक्रीज कर रहा हूँ तो ये क्या होगा, कुछ इस तरह से ग्राफ बनता रहेगा, अब ज़्यादा डिक्रीज करेगा ये, इस तरह से आ जाएगा, हो सकता है इस तरह से आ जाए। और जैसे जैसे और ज़्यादा करूँगा तो और ज़्यादा इसके पास इसके ज़ीरो आ जाएंगे। तो जैसे जैसे एम को अप्रोच कर, एम एन के, एम किसको अप्रोच करेगा, इन्फिनिटी को। तो जो मेरे पास ग्राफ बनेगा, ग्राफ कुछ इस तरह का आएगा। इसका अगर कर्व बनाना चाहूँ तो, तो ये तो जितनी भी ज़ीरोज़ होंगी वो सारी पास पास होंगी, सारी की सारी, तो मतलब ऑलमोस्ट यही है। तो मेरे पास एक बिल्कुल इनफाइनाइट क्या मिलेगी, एक, एक स्पाइक मिलेगी ऐसे करके, राइट। ये बहुत पास होगा ज़ीरो के, राइट। तो एक बात कंफर्म होगी यहाँ पे कि भी ये जो फंक्शन है, ये फंक्शन कुछ इस तरह का हो रहा है, sine of m x x as limit m goes to infinity, ये क्या होगा, ये इनफाइनाइट होगा at x equal to zero पे और ज़ीरो होगा at x not equal to zero पे। यही आ रहा है ना, और साथ में क्या आ रहा है, ये भी आ रहा है। जब इस पे लिमिट पुट करता हूँ मैं तो limit as m goes to infinity, तो ये क्या होगा, फिर अगेन फिर से ज़ीरो है, सॉरी वन है। तो जो ये फंक्शन है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि भी limit as m goes to infinity, तो साइन एम एक्स एक्स इस सर्टेन लिमिट में ही ऐसा हो रहा है, तो it is all it is equal to delta x. तो क्या होगा, ये Dirac Delta Function है। और हमें पता है because minus infinity to infinity, minus m to m one over two pi e to the power iota k x d k, वो किसके इक्वल था, sine of m x by x, m x by pi x, right. ये मैंने सारा पाई एक्स था, ये यहाँ पे क्या आएगा, पाई एक्स के लिए कर रहा हूँ ना मैं, सारा पाई एक्स है, राइट। तो पाई एक्स ये इसके इक्वल था, ये पूरा जो फंक्शन है। तो जब जैसे ही मैं लिमिट पुट करूँगा इस पर, so it implies limit as m goes to infinity sine of m x pi x, तो यहाँ पे भी एम की जगह इनफाइनाइट आ जाए तो minus infinity to infinity e to the power iota k x d k, और ये किसके इक्वल था, delta x. So delta x किसके इक्वल आ गया, two pi minus infinity to infinity e to the power iota k x d k. तो ये थी integral representation of Dirac Delta function, right. So ये आ गया अभी जो डिस्कस किया था मैंने। ए और बी से क्या कह सकता हूँ कि भाई delta of x equal to two pi and this. अच्छा, ये मैंने क्या, क्या लेके चला था, वहाँ पे पॉजिटिव साइन लेके चला था, यहाँ पे नेगेटिव साइन होगा ना तभी ये Dirac Delta Function के इक्वल ही आएगा। आप चेक कर लेना इसको। तो प्लस और माइनस आयोटा के एक्स टी के, आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। वहाँ पे प्लस साइन ले लेना, बेशक माइनस साइन ले लेना, तभी यही आएगा, ठीक है। तो या फिर इसको इस तरह से भी कर सकते हैं, अगर मैं फंक्शन को इस तरह से लेके चलता So it is the integral representation of Dirac delta function also. तो ट्रांसलेटेड Dirac Delta Function किसके इक्वल होगा, इसके इक्वल होगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा, एक्स माइनस एक्स नॉट, या ए भी लिख सकते हो, जो कि किससे रिड्यूस होके आएगा, इस वाले फंक्शन। तो वहाँ पे एक्स था, यहाँ पे क्या है, एक्स माइनस एक्स नॉट। इसको बोलते हैं Sinc Function, इस टाइप के को Sinc Function, राइट। तो इस लिमिट के अंडर ये किसमें रिड्यूस हो जाएगा, इसके, और ये जो इंटीग्रल है वो किसके इक्वल आता है, इसके इक्वल आता है। तो ये एक और सेकंड रिप्रेजेंटेशन थी Dirac Delta Function की इन टर्म्स ऑफ इंटीग्रल्स। तो फर्स्ट में देखा कि भी रेक्टेंगुलर फंक्शन जो है वो as epsilon goes to zero, तो वो किसमें रिड्यूस हो जाएगा, डिराक डेल्टा में। सेकंड में देखा कि जो Sinc Function होता है sine m x by pi x type का फंक्शन जो है वो किसमें रिड्यूस हो जाएगा, डिराक डेल्टा में, as m goes to infinity, right. Second है Gaussian Function, ये भी आपने प्रोबेबिलिटी में बहुत बार पढ़ा होगा, Gaussian डिस्ट्रीब्यूशन भी बोलते हैं इसको। तो Gaussian Function क्या है, इसमें मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा, बस डेफिनेशन बताऊंगा कैसे रिड्यूस होगा। ये होता है Gaussian Function इस तरह से, जहाँ पे सिग्मा ग्रेटर देन ज़ीरो है, ठीक है। इसको सिग्मा स्क्वायर, सिग्मा को स्टैंडर्ड डेविएशन या फिर सिग्मा स्क्वायर को वेरिएंस बोलते हैं, ठीक है। इस टाइप का कोई फंक्शन है, ये रिड्यूस हो जाएगा डिराक डेल्टा में। अगर मान लो इसको रिप्रेजेंट करना चाहूँ तो मैं इस तरह से होगा, ठीक है। तो बहुत रैपिडली किसको अप्रोच करेगा ये, ज़ीरो को, क्योंकि ये क्या है यहाँ पे, it is exponentially, तो बहुत रैपिडली ज़ीरो को अप्रोच करेगा इस तरह से, ठीक है। ये फंक्शन बनेगा, जो हाइट होगी इसकी x equal to zero put करके देख लो तो हाइट क्या होगी, वन ओवर सिग्मा। अच्छा एक बात और है यहाँ पे, इसमें क्या कर रहे हैं हम, ये शो कर सकते हैं इजीली, कोई बड़ी बात नहीं है। अब इंटीग्रेशन, अ, फॉर्मूला अगर पता है आपको, कुछ exponential e to the power minus alpha x square type का फॉर्मूला पता है, तो आप इसको सोल्व इजीली शो कर सकते हैं कि जो इसमें इसके अंदर जो एरिया आएगा वो क्या है, which is independent of sigma, one आएगा हमेशा, तो क्या आ जाएगा, वन आ गया। सो, एक प्रॉपर्टी क्या होती है Gaussian वेव फंक्शन की, Gaussian डिस्ट्रीब्यूशन की या फिर Gaussian Function की, उस, उसके जो अंडर एरिया जो रहेगा वो क्या है, one, and which is irrespective of the value of sigma. तो हमें चेक करना है अगर सिग्मा क्या होगा, टेंडिंग टू ज़ीरो होगा। सिग्मा क्या है, किसको अप्रोच कर रहा है, अगर टेंडिंग टू ज़ीरो, तो क्या रहेगा, कैसे बिहेव करेगा ये फंक्शन। अच्छा देखो, जब सिग्मा ज़ीरो को अप्रोच करेगा तो जो इसकी हाइट है वो किसको अप्रोच करेगी, इन्फिनिटी को, और जो इसके अंदर एरिया क्या रहना चाहिए, हमेशा वन रहना चाहिए ना, एरिया क्या रहेगा हमेशा वन, तो हाइट तो इंक्रीज हो रही है, तो जो विड्थ होगी वो भी क्या होगी, वो भी डिक्रीज होगी। विड्थ क्या होनी चाहिए, डिक्रीज होनी, ताकि एरिया क्या रहे, उतना ही। ऐसा नहीं है कि भी इसकी विड्थ तो इतनी रहेगी, बस हाइट बढ़ती रहेगी, विड्थ भी क्या होगी, डिक्रीज। क्यों? क्योंकि हमें एरिया कितना लेके आना है, वन। तो जैसे जैसे मान लो सपोज ये एक पर्टिकुलर वैल्यू के लिए था, दूसरे के लिए इस तरह से आएगा, नैरो हो रहा है ना, तो जैसे जैसे सिग्मा अप्रोच करेगा ज़ीरो को, तो इसकी हाइट तो इंक्रीज होगी और जो नैरो जो विड्थ था वो भी कम होगी, तो ये नैरो होता जाएगा। So as sigma gets narrower and height goes to infinity. क्यों? क्योंकि एरिया क्या कितना रखना है उसके अंदर, कांस्टेंट रखना है। तो अगर हाइट इंक्रीज हो रही है तो उसकी विड्थ को डिक्रीज होना पड़ेगा, राइट। तो एरिया क्या रहेगा उसमें, so that area is constant. So क्या आ रहा है मेरे पास यहाँ पे, limit in in the limit as sigma goes to zero, तो जो Gaussian फंक्शन है वो किसमें रिड्यूस हो जाएगा, डेल्टा ऑफ एक्स। सो इस लिमिट में क्या है, ये Dirac Delta Function आ गया। So delta x equal to limit sigma goes to zero, तो ये किसमें रिड्यूस हो जाएगा, Gaussian function Dirac delta function में, ठीक है। तो तीन फॉर्मूले आपने चेक किए इसमें, एक तो rectangle फंक्शन का, rectangle फंक्शन किसमें रिड्यूस हो जाएगा, Dirac Delta Function में if epsilon goes to zero. और नेक्स्ट क्या था, जो Sinc Function है, साइन जो Sinc Function है वो भी किसमें रिड्यूस हो जाता है, डिराक डेल्टा में as m goes to infinity, right. फिर नेक्स्ट में क्या था, Gaussian जो फंक्शन है वो भी किसमें रिड्यूस हो जाता है, Dirac Delta Function में as x goes to as sigma goes to zero. तो ये बेसिक डेफिनेशन थी, मैंने जैसे पहले भी डिस्कस किया था, आप इसको स्किप कर सकते हो तीनों डेफिनेशंस को, एक बार गो थ्रू हो जाते हो तो इसमें से, तो ऐसे कोई ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं इसमें, बस आपको ध्यान रखना है कि भी कुछ कोई कौन से ऐसे फंक्शंस होते हैं जो रिड्यूस हो जाते हैं Dirac Delta Function में। नेक्स्ट में जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो प्रॉपर्टी डिस्कस कराऊंगा मैं, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है from exam point of view से, ठीक है। Thank you.